बालक सीबीएसई एसक्यूपी से एक बहुत ही इजी क्वेश्चन class 10th के लिए क्वेश्चन में था कि which term of the following AP 27, 24, 21 is zero, यानी कि ये एक तुमको एपी यहाँ पर बालक दिया हुआ है, इस एपी का कितने नंबर वाला टर्म जीरो होगा ये बताना है। तो यार बहुत ही आसान होता है, इसको एक बार जरूर ट्राई कर लेना, ये बहुत ही आसान होता है। लेट कर लिया जाए कि इस एपी का लेट एनथ टर्म है ना, nth term of the given AP, of the given AP, जो भी एपी तुमको दिया गया है इसका एनथ टर्म जो होगा वो जीरो है, लेट कर लिया जाए, यानी कि a plus n minus one into D जो होगा ये बालक जीरो हो जाएगा इस एपी के लिए। बहुत आसान था ना। ए के प्लेस पर क्या लिखोगे, ए के प्लेस पर लिखोगे 27, क्योंकि इस एपी का पहला टर्म जो है बालक वो 27 है। n minus one into D, इस एपी का कॉमन डिफरेंस इसको माइनस करके निकाल सकते हो, minus three is equal to zero. इस 27 को इस साइड लाओ, n minus one into minus three is equal to minus twenty seven आ गया है ना। इस साइड प्लस में उधर गया तो निगेटिव बन गया। इस माइनस थ्री को इस साइड भेजा जाए तो डिवाइड में चला जाएगा, n minus one is equal to minus twenty seven by minus three, ये दोनों कैंसिल होकर बालक नाइन आ गया, n minus one nine आ गया, वन को उस साइड भेज दो यानी कि n का वैल्यू बालक टेन आ गया। यानी कि ये जो एपी है इसमें जीरो जो होगा वो टेंथ नंबर वाला टर्म होगा, एन का वैल्यू बालक यहाँ पर टेन है। बहुत ही इजी क्वेश्चन था। इस टाइप का और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए बालक तुम playlist को चेक कर सकते हो, वहां पर एक अलग playlist बना दिया गया है जिसमें केवल previous year question अपलोड हो रहा है। मिलते हैं बालक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, बाय।